क्या आपको पता है कि एक स्वस्थ इंसान की kidney size कितनी होनी चाहिए, या अगर आपकी किडनी छोटी हो जाए तो फिर उस कंडीशन में क्या करना चाहिए? आज के इस वीडियो में हम आपको किडनी से जुड़ी कुछ ऐसी ही जानकारियां देने वाले हैं, ताकि इन जानकारियों को जानकर आप अपनी किडनी का बेहतर ख्याल रख सकें। अगर आप भी किडनी से जुड़ी किसी भी समस्या से परेशान हैं तो वीडियो में एंड तक बने रहें। और अगर आपने अभी तक हमारे channel kidney treatment without dialysis को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी करें। साथ ही बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हेल्थ से जुड़े इस तरह के इंफॉर्मेटिव वीडियोस को आप सबसे पहले देख सकें। तो चलिए अब बिना समय गंवाए हुए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। अगर बात की जाए एक नॉर्मल किडनी के साइज के बारे में, तो आमतौर पर हमारे शरीर में दो किडनी मौजूद होती हैं, जिसमें लेफ्ट साइड की किडनी राइट साइड की किडनी से थोड़ी बड़ी होती है और इनका साइज लगभग 10 सेंटीमीटर से 12 सेंटीमीटर के आसपास रहता है। हालांकि इस दुनिया में कुछ ऐसे भी लोग हैं जिनका kidney size नॉर्मल लोगों की kidney size से थोड़ी छोटी होती है, जिसे मेडिकल टर्म में किडनी एट्रोफी के नाम से जाना जाता है। अब जो लोग किडनी एट्रोफी की समस्या से जूझ रहे हैं उनकी दिनचर्या सामान्य लोगों के मुकाबले थोड़ी प्रभावित हो सकती है और उन्हें यूरिन पास करने से लेकर कमर दर्द, पेट दर्द और मांसपेशियों में दर्द की शिकायत रह सकती है। तो अगर आप किडनी एट्रोफी की समस्या को कम करना चाहते हैं तो अपने आहार का विशेष ध्यान रखें। साथ ही प्रोटीन वाली चीज़ों को अवॉइड करें, एक हेल्दी डाइट को फॉलो करें। ऐसा करके आप कुछ हद तक अपनी किडनी एट्रोफी की समस्या को कम कर सकते हैं। इसके अलावा पानी का सही सेवन और नियमित रूप से की जाने वाली एक्सरसाइजेस भी आपकी किडनी एट्रोफी की समस्या में राहत दिला सकती हैं। तो अगर आप किडनी की समस्या से खुद को दूर रखना चाहते हैं तो अपनी डाइट में हरी पत्तेदार सब्जियों को ज़रूर शामिल करें। साथ ही किडनी के सही ट्रीटमेंट के लिए डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर कर लें। तो आज के लिए बस इतना ही। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। हम आपसे मिलेंगे एक नए वीडियो में किसी और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, हेल्दी रहें। नमस्कार।